नमस्कार दोस्तों, 16 जून 2021 के daily news analysis में आपका स्वागत है। जल्दी जल्दी से आज न्यूज़ देखते हैं। पहली news, India acknowledges emergence of new delta variant. देखिए इस ये न्यूज़ आपको मिल गई होगी। पहले जो वर्जन था वो था B point one point six one seven point two, अब इसमें ए वाई वन होने से ये हो गया है टू के बाद पॉइंट वन जुड़ गया है। एक्चुअली में डेल्टा वेरिएंट जो था B point one point six one seven point two, इसमें K one sorry K four one seven N नाम का एक म्यूटेशन जुड़ गया है, के वन फोर सेवन गलती से लिख गया, के फोर वन सेवन है मोस्ट प्रॉब्ली ये, और इससे बन गया डेल्टा प्लस वेरिएंट। ये जो के फोर वन सेवन एन है ये बीटा वेरिएंट में पाया जाता है जो कि साउथ अफ्रीका का वेरिएंट है। ठीक है भाई, तो अब एक डेल्टा प्लस वेरिएंट फैल रहा है और ये केवल इंडिया में नहीं पूरी दुनिया में फैल रहा है। इसके बारे में बहुत डिटेल्ड इन्फॉर्मेशन मैं अपनी इंडिविजुअल वीडियो में प्रोवाइड कर चुका हूं, जो कि जस्ट इस करंट अफेयर से पहले आपको मिल गई होगी। तो मेरे वीडियो सेक्शन में जाके देखिए, आपको ये न्यू डेल्टा वेरिएंट या फिर डेल्टा प्लस वेरिएंट वाली वीडियो मिल चुकी होगी। डेल्टा प्लस वेरिएंट क्यों है? क्योंकि इसमें पुराने डेल्टा वेरिएंट में एक एक्स्ट्रा म्यूटेशन जुड़ गया है के फोर वन सेवन नाइन। इसके रिस्पेक्ट में पांच इंडियन लैब्स ने डाटा जिसैड नाम के एक बॉडी को सबमिट कर दिया है। ठीक है, ऐसा नहीं है कि इंडिया में ये जो डेल्टा प्लस वेरिएंट है वो कम फैला है। एविडेंसेस मिले हैं कि आंध्र प्रदेश, महाराष्ट्र, तेलंगाना, कर्नाटका, हर जगह पे ये डेल्टा प्लस वेरिएंट फैला है और केवल इंडिया में नहीं पूरी दुनिया में डेल्टा प्लस वेरिएंट फैला है। और अभी के लिए ये समझ में आ रहा है कि बहुत हाईली इन्फेक्टिव होगा, क्योंकि ऑलरेडी डेल्टा वेरिएंट इन्फेक्टिव था, उसके ऊपर से इसमें बीटा वेरिएंट का के फोर वन सेवन एन है, तो कहीं ना कहीं उसका जो कंबाइंड इंपैक्ट होगा हो सकता है बहुत ज्यादा इन्फेक्टिव बना दे इस पर्टिकुलरली डेल्टा प्लस वेरिएंट को। ये कितना इन्फेक्टिव है इसके ऊपर अभी भी शोध चल रही है, धीरे धीरे इसके ऊपर पिक्चर क्लियर होगी। इंसाकॉग यहाँ पे क्या है, तो इंसाकॉग हमेशा याद रखिएगा, Indian SARS C O V two consortium on genomics, ये नाम आपको रटा होना चाहिए, आपको एग्जाम्स में लिखना पड़ सकता है। एक multi laboratory multi agency pan India network है, इसमें दस गवर्नमेंटल लैब्स हैं जो कि कहीं ना कहीं जो भी कोरोना वायरस पॉजिटिव पेशेंट्स हैं उनके जेनोम्स को उठा के उसमें टेस्ट करती हैं कि इसमें कौन से प्रकार का म्यूटेशन है। ये जो जेनोमिक सर्विलेंस है बहुत इंपॉर्टेंट है, this is a rich source of information. इसके बेसिस पे हम ये पता कर सकते हैं कि किस पर्टिकुलर जगह पे कौन सा पैथोजन ट्रांसमिट कर रहा है, इवॉल्व कर रहा है। तो इंडिया में अभी तो देखिए जेनोम सीक्वेंसिंग केवल कोरोना वायरस के रिस्पेक्ट में बात की जा रही है, क्योंकि इस समय पे पूरा का पूरा फोकस कोरोना वायरस पे है। तो इंडिया में कोरोना वायरस का कौन सा म्यूटेशन फैल रहा है ये हम जेनोम सीक्वेंसिंग से पता चलते, पता चल कर सकते हैं। पब्लिक हेल्थ इंग्लैंड जो जेनोम सीक्वेंसिंग यूएस में, यूके में करवाता है वो बहुत हाई लेवल की है। इंडिया में केवल दस लेबोरेटरीज करवा रही हैं और डिमांड ये है कि प्राइवेट लेबोरेटरीज को भी यहाँ पे जेनोम सीक्वेंसिंग में इन्वॉल्व करना चाहिए। देखते हैं आगे सरकार क्या बोलती है। जेनोम सीक्वेंसिंग एक ऐसा टेस्टिंग प्रोसेस होता है जिसमें एक ऑर्गेनिजम्स के पूरे एंटायर जेनेटिक कोड को मैप किया जाता है, स्टडी किया जाता है, उसके इंस्ट्रक्शन मैनुअल को देखा जाता है। इंस्ट्रक्शन मैनुअल मतलब कि देखिए एक वायरस का जो जेनेटिक कोड होगा उस जेनेटिक कोड से साइंटिस्ट को काफी कुछ पता चल जाता है।
उस वायरस के म्यूटेट करने की ताकत, उस वायरस के स्पाइक प्रोटीन को अफेक्ट करने की ताकत, इनफैक्ट वो वायरस इंसान को कितना इन्फेक्ट कर सकता है इस बात की ताकत, और कहीं ना कहीं अभी इस डेल्टा प्लस वेरिएंट की इसी इन्फेक्टिविटी को हमारी जेनोम सीक्वेंसिंग के थ्रू पता करने की कोशिश की जा रही है। जनरल स्टडीज पेपर टू में काम का है। नेक्स्ट बात करते हैं UN meet on desertification, land degradation and drought. देखिए मोदी जी जो कि प्रेजेंट प्रेसिडेंट है fourteen session of conference of parties के, UNCCD यानी कि United Nations Convention to Combat Desertification. तो मोदी जी ने वर्चुअली इंडिया में बैठे बैठे 14 जून 2021 की एक मीटिंग को एड्रेस किया। चूंकि ये प्रेसिडेंट थे तो यही एड्रेस करेंगे। मोदी जी ने यूनाइटेड नेशंस को बताया कि पिछले 10 सालों में इंडिया ने 3 मिलियन हेक्टेयर्स फॉरेस्ट कवर को इंडिया में जोड़ा है, मतलब हम लोगों ने 30 लाख हेक्टेयर्स ऑफ फॉरेस्ट लैंड को एक्स्ट्रा जोड़ा है। अगर आप देखो तो इंडिया का फॉरेस्ट कवर ऑफिशियल फिगर के हिसाब से one fourth of the total country areas पहुंच चुका है, यानी जितना भी इंडिया का इलाका है उसके 25% में अब फॉरेस्ट है। अभी लैंड एक फंडामेंटल बिल्डिंग ब्लॉक है और आइडियली ऐसा बोला जाता है कि अगर एक पर्टिकुलर देश में 100 यूनिट्स लैंड है तो कम से कम 33 यूनिट्स यानी one by third unit forest होना चाहिए। कहीं ना कहीं मोदी जी का बोलना है कि भाई लैंड के और उसके रिसोर्सेज के ऊपर बहुत ज्यादा प्रेशर है और इंडिया इस लैंड डिग्रेडेशन के इशू को बहुत प्रोएक्टिवली टेकअप कर रहा है। इसके लिए एक दिल्ली डिक्लेरेशन भी आया था 2019 में, जिसमें बोला गया था better access and stewardship over land, emphasise gender sensitive transformative projects. मतलब इंडिया लंबे समय से कहीं ना कहीं फॉरेस्ट कवर को इंप्रूव करने की कोशिश कर रहा है और पिछले 10 सालों में हमने 30 लाख हेक्टेयर्स ऑफ फॉरेस्ट कवर को इंडिया में जोड़ा है। कहीं ना कहीं ओवरऑल भारत का 25% हिस्सा अब फॉरेस्ट है। और यहां पे मोदी जी एक और बात बोल रहे हैं कि 2030 तक by 2030 26 million hectares of degraded land को हम लोग रिस्टोर करने की कोशिश कर रहे हैं। मतलब 2 करोड़ 60 लाख हेक्टेयर्स ऑफ डिग्रेडेड लैंड को रिस्टोर करने की कोशिश की जा रही है। डिग्रेडेड लैंड को रिस्टोर करना मतलब उसके ऊपर एग्रीकल्चर किया जा सके, हो सके तो उसके ऊपर फॉरेस्ट को उगाया जा सके, इस बात की कोशिश की जा रही है। और अगर हम इस डिग्रेडेड लैंड को रिस्टोर कर पाते हैं तो लगभग 2.5 से 3 billion tons of additional carbon sink हम बना पाएंगे। मतलब हम कार्बन न्यूट्रलिटी की तरफ बढ़ेंगे। अभी कार्बन सिंक का मतलब क्या हो गया? देखिए, एक पर्टिकुलर पैच ऑफ लैंड बंजर पड़ा है, इसके ऊपर अगर आप पेड़ उगा सको तो आपको पता है कि ये पेड़ कार्बन डाइऑक्साइड इनहेल करते हैं और ऑक्सीजन एक्सहेल करते हैं। तो जितने ज्यादा पेड़ उतनी ज्यादा कार्बन डाइऑक्साइड न्यूट्रलाइज होगी, उतना ही ज्यादा हमारी ग्लोबल वार्मिंग कम होगी, उतनी ही हमारी कार्बन सिंक की कैपेसिटी बढ़ेगी, उतना ही तेज हम कार्बन न्यूट्रलिटी की तरफ जाएंगे। I hope आपको समझ में आ गया होगा। फिर इस भाषण में प्रधानमंत्री मोदी जी ने ये जो बन्नी इलाका है रन ऑफ कच्छ गुजरात में, इसका एग्जाम्पल देते हुए बोला कि कैसे लैंड को रिस्टोर करके गुड सॉइल हेल्थ को लाया जा सकता है, लैंड प्रोडक्टिविटी को बढ़ाया जा सकता है, फूड सिक्योरिटी प्रोडक्ट बढ़ाया जा सकता है, लाइवलीहुड को इंप्रूव किया जा सकता है। बन्नी रीजन में ग्रास लैंड्स को डेवलप करके लैंड को रिस्टोर किया गया है। लैंड डिग्रेडेशन को रोका गया है कहीं ना कहीं, एनिमल हस्बेंड्री को लाया गया है लोगों की लाइफ को सुधारने के लिए। तो जब जरूरत पड़ी बन्नी रीजन में तब वो लोग पैस्टोरल एक्टिविटी करेंगे, नहीं तो एनिमल हस्बेंड्री करेंगे, और इसके थ्रू कहीं ना कहीं वो अपने इन्वायरमेंट के साथ एक हारमोनियस तरीके से रहेंगे। फिर भाई इंडिया और क्या क्या कर रहा है, तो south south corporation, south south corporation आपको पता है ना, डेवलपिंग कंट्रीज का cooperation, developed countries south south में नहीं आती हैं, डेवलप्ड कंट्रीज को नॉर्मली नॉर्थ बोला जाता है। तो इंडिया डेवलपिंग कंट्रीज के साथ कहीं ना कहीं कोऑर्डिनेट कर रहा है लैंड रेस्टोरेशन की स्ट्रेटजीज को इंप्लीमेंट करने के लिए। जल्दी ही ये बोला जाएगा कि एक सेंटर ऑफ एक्सीलेंस बनाया जा रहा है, मतलब प्रधानमंत्री मोदी जी ने यहाँ पे बोला है कि इंडिया में एक सेंटर ऑफ एक्सीलेंस को स्टैब्लिश किया जाएगा जो कि लैंड डिग्रेडेशन इश्यूज को साइंटिफिक तरीके से टैकल करेगा। और ये केवल इंडिया के अंदर नहीं होगा, इसका इंटरनेशनल कोऑपरेशन और कोऑर्डिनेशन होगा लैंड डिग्रेडेशन से लड़ने के लिए। अब यहाँ पे इस कन्वेंशन के बारे में थोड़ी बातचीत कर लेते हैं। बहुत पुराना कन्वेंशन है ये, United Nations Convention to Combat Desertification. 1992 में United Nations Conference on Environment and Development हुई, जिसको आप रियो अर्थ समिट भी बोलते हो, उन्नीस सौ बानवे की। वहां पे एलैबोरेट किया गया कि एक UNCCD बनाएंगे, यानी United Nations Convention to Combat Desertification बनाएंगे, ठीक है। एजेंडा 21 के तहत इस कन्वेंशन को बनाने की बात की गई। इस कन्वेंशन को अडॉप्ट किया गया 17 जून 1994 को पेरिस में, और ये फोर्स में आया दिसंबर 1996 में। This is the first and only internationally legal binding framework, जिसका काम क्या है, to address the problem of desertification. अभी के लिए इस कन्वेंशन में 180 कंट्रीज हैं और this is truly global in approach. और कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज की सुप्रीम डिसीजन मेकिंग पार्टी है, और इसी कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टी को इस समय पे प्रेसिडेंट बने हैं मोदी जी और इसको कहीं ना कहीं एड्रेस कर रहे हैं। ये जो कन्वेंशन क्या करता है, तो प्रमोट करता है, फैसिलिटेट करता है ताकि इंफॉर्मेशन को एक्सचेंज को किया जा सके, ठीक है ना। दुनिया भर के इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस और एनजीओ आपस में कोऑर्डिनेट करके लैंड डिग्रेडेशन को रोक सकें, रेगुलर मीटिंग्स हो जहां पे सब चीजों को लेकर बातचीत हो सके। जनरल स्टडीज पेपर 3 और 2 में न्यूज आपको काम आएगी। नेक्स्ट बात करते हैं EU generalise system of preferences या जनरलाइज स्कीम ऑफ प्रेफरेंसेस। देखिए लगभग 50 साल हो चुके हैं ईयू की जनरलाइज स्कीम ऑफ प्रेफरेंसेस को लाए हुए। लगभग 50 साल पहले United Nations trade, United Nations Conference on Trade and Development, UNCTAD, तो लगभग 50 साल पहले United Nations Conference on Trade and Development ने सारी डेवलप्ड कंट्रीज से बोला कि कहीं ना कहीं आप डेवलपिंग कंट्रीज को अपनी इकोनॉमी के साथ इंटीग्रेट करो, खासकर वर्ल्ड इकोनॉमी के साथ इंटीग्रेट करो। और उसके बाद उदय हुआ जनरलाइज सिस्टम ऑफ प्रेफरेंसेस का। आज की डेट में लगभग एक डजन कंट्रीज इस जनरलाइज सिस्टम ऑफ प्रेफरेंसेस को चलाती हैं। क्या है ये जनरलाइज सिस्टम ऑफ प्रेफरेंसेस और कितनी कंट्रीज इसको मानती हैं? तो देखिए अभी के लिए वो कंट्रीज जो ग्रांट करती हैं जनरलाइज सिस्टम ऑफ प्रेफरेंसेस, जिसमें Australia, Belarus, Canada, EU, Iceland, Japan, Kazakhstan, New Zealand, Norway, Russian Federation, Switzerland, Turkey, United States of America. क्या होता है जनरलाइज सिस्टम ऑफ प्रेफरेंसेस में?
समझिए जी बात को, जो गरीब कंट्रीज हैं, जो बिल्कुल पिछड़ी हुई कंट्रीज हैं, जैसे अफ्रीका के पिछड़े हुए देश हो गए, इस प्रकार के देश को के ऊपर कुछ लिमिटेड कंडीशंस लगाई जाती हैं। और अगर ये देश कंडीशंस को मान लेते हैं, इंटरनेशनल वैल्यूज और प्रिंसिपल्स को मानते हैं, लेबर और ह्यूमन राइट्स को मानते हैं, तो इन देशों का सामान को पार्शियल या बिल्कुल ड्यूटी फ्री एक्सेस मिलेगा ईयू मार्केट में। मतलब कि ये 12 कंट्रीज जो कि जनरलाइज सिस्टम ऑफ प्रेफरेंसेस का बेनिफिट दे रही हैं, इनके मार्केट्स में इन लीस्ट डेवलप्ड कंट्रीज के प्रोडक्ट बिना इंपोर्ट ड्यूटी के एंट्री मार सकते हैं, ड्यूटी फ्री एंट्री है। तो कुल मिला के यूरोपियन यूनियन का ये जो GSP सिस्टम है, इसमें पहले तो आया standard GSP for low and lower middle countries, मतलब कि पार्शियल और full removal of custom duties. कहने का मतलब क्या है कि भाई two third of the tariff line में जितनी भी ये लोअर डेवलप्ड या फिर लोएस्ट इनकम वाली कंट्री है, ये बस सामान एक्सपोर्ट करेंगी किसी बार, किसी भी इन 12 कंट्रीज को जो कि GSP बेनिफिट्स दे रही हैं, तो इन 12 कंट्रीज में जब इन लो इनकम कंट्रीज का सामान एंटर मारेगा तो इसके ऊपर इंपोर्ट ड्यूटी कम लगेगी या लगेगी ही नहीं। अभी जब कम लगेगी या लगेगी ही नहीं तो इन लीस्ट डेवलप्ड कंट्रीज का सामान सस्ता बिकेगा इन 12 कंट्रीज के मार्केट में और लोग उसको ज्यादा खरीदेंगे, तो कहीं ना कहीं फायदा होगा इन लीस्ट डेवलप्ड कंट्रीज का, ये ग्लोबल इकोनॉमी के साथ जुड़ेंगे, ग्लोबलाइज्ड होंगे। फिर इसमें एक आया GSP plus, generalise system of preferences, generalise scheme of preferences plus. इसमें बोला गया कि भाई 0% टैरिफ, मतलब कि वो कंट्रीज, वो लोअर इनकम कंट्रीज, वो मिडिल इनकम कंट्रीज जो कि 27 इंटरनेशनल कन्वेंशंस को मानते हैं, 27 international conventions human rights, labour rights, protection of environment, good governance से रिलेटेड हैं, तो वो लोअर इनकम के देश जो कि इन 27 कन्वेंशंस को मान रहे हैं, तो ऐसे केसेस में उन देशों का सामान 0% टैरिफ पे एंट्री मारेगा इन 12 कंट्रीज में। और ईबीए मतलब ऑलमोस्ट सारा सामान यहाँ पे एंट्री मार सकता है, केवल आर्मामेंट्स, आर्म्स और एम्यूनिशंस एंट्री अलाउड नहीं है, बाकी आप जितना भी सामान बनाती हैं लोअर इनकम कंट्रीज वो वहाँ पे बिकेगा। यहाँ पे कुछ और एडिशनल इंफॉर्मेशन दे रखी है। The idea of granting developing countries preferential tariff rates in the markets of industrialized countries was originally presented at first UNCTAD conference in 1964, मतलब कि 1964 में पहली बार इस आइडिया को सामने लेके आया गया। फिर GSP को उंकटाड ने अडॉप्ट किया न्यू दिल्ली में 1968 में और इसको फाइनली इंस्टीट्यूट किया गया 1971 में। और अभी क्या है 2021 है, तो 1971 से लेके 2021 मतलब लगभग 50 साल पहले ये जनरलाइज्ड सिस्टम ऑफ प्रेफरेंसेस या generalised scheme of preferences promulgate किया गया था, इसलिए आज हम इसके बारे में बात कर रहे हैं। जनरल स्टडीज पेपर 2 में इंटरनेशनल रिलेशंस में न्यूज आपको काम आएगी। नेक्स्ट न्यूज है Tulu, demand for official language status. देखिए ट्विटर एक कैंपेन चल रहा है और बहुत सारे अलग-अलग ऑर्गेनाइजेशंस ये डिमांड कर रहे हैं कि तुलु को केरला और कर्नाटका में एक ऑफिशियल लैंग्वेज स्टेटस का दर्जा मिलना चाहिए। कुल मिला के केरला और कर्नाटका में डिमांड उठ रही है कि तुलु को स्टेटस दीजिए। एक्चुअली में कर्नाटका के दो डिस्ट्रिक्ट, दक्षिण कन्नड़ डिस्ट्रिक्ट और उडुपी डिस्ट्रिक्ट, और केरला की कासरगोड डिस्ट्रिक्ट, इन दो जगहों पे तुलु भाषा बोलने वाले बहुत सारे लोग हैं। 2011 के सेंसस के हिसाब से लगभग 18 लाख से ज्यादा लोग तुलु बोलते हैं। तुलु एक द्रविडियन लैंग्वेज है। कुछ स्कॉलर्स का यह बोलना है कि जो तुलु है it is one of the earliest Dravidian language, इसकी हिस्ट्री लगभग 2000 सालों की है। और रॉबर्ट कार्डवेल ने, रॉबर्ट कार्डवेल एक्टिव थे 1814 से लेकर अठारह सौ इक्यानवे के टाइम पीरियड में। इन्होंने किताब लिखी थी जिसका नाम था comparative grammar of the Dravidian और south Indian family of language. इनमें इन्होंने बताया कि Tulu one of the most highly developed language है द्रविडियन फैमिली की, और तुलु स्पीकर्स भी बहुत सारे हैं कर्नाटक और केरला में। तो ये बहुत लंबे समय से डिमांड कर रहे हैं कि आठवें शेड्यूल ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर जो 22 भाषाएं हैं उसमें तेईस, तेईसवीं भाषा की तरह यहाँ पे तुलु को ऑफिशियल स्टेटस मिलना चाहिए। ये 22 भाषा कौन-कौन सी आठवें शेड्यूल में, वो यहाँ पे लिखा हुआ है, और तेईसवीं भाषा तुलु बनाने की बातचीत की जा रही है। तब बात की जाए ऑफिशियल लैंग्वेज और लैंग्वेजेस ऑफ अ स्टेट, तो भाई part 17 of the Indian constitution में ऑफिशियल लैंग्वेजेस के लिए आर्टिकल्स हैं आर्टिकल 342 तो 351। इन आर्टिकल्स के बारे में बहुत डिटेल में जानना चाहते हैं तो लक्ष्मीकांत में मैंने वीडियोस बना रखी है, वहां देखिए जाके। आर्टिकल 345 ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन हमारे स्टेट के लेजिस्लेचर को यह सहूलियत देता है कि स्टेट का लेजिस्लेचर अपने राज्य में बोले जाने वाली किसी प्रोमिनेंट भाषा को राज्य की आप कह सकते हो ऑफिशियल लैंग्वेज बना सकता है। हिंदी तो देखिए ऑफिशियल लैंग्वेज बनाई जा ही सकती है for the official purposes of the state. Official purposes of the state में आप कह सकते हो कि जो भी राज्य सरकार के सरकारी काम होंगे, उसके सरकारी पत्र होंगे, वो उस पर्टिकुलर भाषा में किए जाएंगे। तो एक राज्य की सरकार, एक राज्य का लेजिस्लेचर आर्टिकल 345 के अंदर अपने राज्य के अंदर बोले जाने वाली किसी प्रोमिनेंट भाषा को ऑफिशियल लैंग्वेज का दर्जा दे सकता है। और पार्ट 17 के अंदर आर्टिकल 342 to 351 official languages के साथ डील करते हैं। अगर आठवें शेड्यूल में इसको लेके आना है तो कहीं ना कहीं पार्लियामेंट से नियम कानून पारित करना होगा। और अगर कॉन्स्टिट्यूशन के आर्टिकल की बात की जाए तो आर्टिकल 29 में protection of interest of minorities की बात की गई। और ये जो protection of interest of minorities है ना आर्टिकल 29 में, ये केवल रिलीजियस माइनॉरिटी नहीं है, वो लोग जिनका खुद की अपनी एक अलग भाषा है, लिंग्विस्टिक माइनॉरिटीज भी आर्टिकल 29 के माइनॉरिटी की परिभाषा में आते हैं। तो आर्टिकल 29 के प्रोटेक्शन के चलते भी कहीं ना कहीं लिंग्विस्टिक माइनॉरिटीज अपने लिए अधिकार मांग सकते हैं और वही यहाँ पे तुलु पीपल मांग रहे हैं। अब देखते हैं कि किस हद तक सरकार एंटरटेन करती है इनकी डिमांड को। जनरल स्टडीज पेपर 1 में ये चीज काम आएगी। नेक्स्ट बात करते हैं Damgara hydro electric power project Bihar. ये एक छोटी सी न्यूज है। एक एमओयू साइन हुआ है national hydro power corporation NHPC और Bihar state hydro electric power corporation limited के बीच में, ताकि Damgara hydro electric power project बनाया जाएगा सुपौल बिहार में। अगर आप बात करो तो ये जो प्रोजेक्ट है ये कोसी नदी पे बनाया जाएगा, भीमनगर बैरेज से लगभग साढ़े बाईस किलोमीटर दूर। जहां पे दमगरा बनाया जाएगा, आप कह सकते हो कि उस विलेज का ही नाम आपका दमगरा है। अगर आप एनएचपीसी की बात करो तो ये कैटेगरी ए की मिनी रत्ना कंपनी है, मिनिस्ट्री ऑफ पावर के अंदर आती है। इंडिया का सबसे बड़ा हाइड्रो पावर डेवलपमेंट का ऑर्गेनाइजेशन है एनएचपीसी। इसके 24 ऑपरेशनल पावर स्टेशन है, 7071 मेगावाट्स की इसकी इंस्टॉल्ड कैपेसिटी है। आप फिर याद रखिएगा ये जो दमगरा हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट है वो कोसी नदी के ऊपर है।
इसमें एक run of the river hydro project बनाया जाएगा। Run of the river hydro project क्या होता है कि भाई मिनी और मतलब माइक्रो टर्बाइंस लगाई जाएंगी। माइक्रो टर्बाइंस मतलब कि run of the river project में आप एक चीज समझ लीजिए कि इसके ऊपर एक कोई बहुत बड़ा डैम नहीं बनाया जाएगा। बहते पानी को इस्तेमाल करके टर्बाइन घुमाई जाएंगी और बहते ही पानी से कैनाल निकाल के एग्रीकल्चर पर्पसेस के लिए इस्तेमाल की जा सकती है। तो आप देखिए ये यहां नदी बह रही है, उस नदी से आपने एक छोटी सी धारा इधर निकाल ली, उसको आपने कहीं ना कहीं एक पावर हाउस से पास करा लिया जिसके अंदर माइक्रो टर्बाइंस लगी हुई हैं। इन टर्बाइन ने घुमाया, यहाँ पे ग्रिड में इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस हुई और आगे निकल गए। यहाँ पे कोई रिजर्वायर नहीं दिख रहा है, कोई बड़ा डैम नहीं दिख रहा है जहां पे पानी को स्टोर किया गया है। तो कोई बड़ा डैम नहीं है, सीधे जो बहते हुए पानी को आपने इस्तेमाल कर लिया तो आप क्या बोलोगे, run of the river project. General studies paper 3 में इंफ्रास्ट्रक्चर न्यूज आपको काम आएगी। Next news, New Zealand to launch world's first wooden satellite. European Space Agency ने प्लान किया है कि पहली वुडन सैटेलाइट जिसका नाम होगा वीसा वुडसैट, उसको अर्थ के ऑर्बिट में लॉन्च किया जाएगा by the end of this year. इस पर्टिकुलर सैटेलाइट का मिशन क्या होगा कि वुडन मटेरियल्स जैसे कि प्लाईवुड स्पेसक्राफ्ट में, स्पेसक्राफ्ट के स्ट्रक्चर्स में, स्पेस के एप्लीकेशन में किस प्रकार से परफॉर्म करेंगे, हीट, कोल्ड, वैक्यूम और रेडिएशन के अंदर इस वुड के ऊपर क्या इंपैक्ट आएगा, इस चीज को स्टडी करने के लिए वीसा वुडसैट एक सैटेलाइट है जिसको यूरोपियन स्पेस एजेंसी प्लान कर रही है कि पुटअप करेगी ऑर्बिट में। इसको ऑर्बिट में पुटअप किया जाएगा at the end of 2021 with a Rocket Lab Electron rocket. कहां से जाएगा ये rocket? Mahia Peninsula launch complex new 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 Zealand से जाएगा। इस सैटेलाइट को बनाया किसने? फिनलैंड ने बनाया है और ये पोलर सन सिंक्रोनस ऑर्बिट में घूमेगा at a height of approximately 500 to 600 kilometre altitude. ठीक है भाई, तो छोटी सी न्यूज याद रखिएगा, वीजा वुडसैट यूरोपियन स्पेस एजेंसी ने इसको प्लान किया है। वुडन स्ट्रक्चर्स किस प्रकार से स्पेस में परफॉर्म करेंगे ये इसका ऑब्जेक्टिव है। लॉन्च कहां से किया जाएगा? Mahia Peninsula launch complex in New Zealand से। जनरल स्टडीज पेपर 2 में awareness of space related topics में न्यूज काम आएगी। और last news, India exports GI certified Jardalu mangoes to UK. देखिए, अपेडा ने बिहार गवर्नमेंट और इंडियन हाई कमीशन और इन्वेस्ट इंडिया के साथ मिलकर जरदालू नाम के जूसी और एरोमेटिक मैंगोज को पैक किया पहले अपेडा पैक हाउस लखनऊ में, और उसके बाद इनको कहीं ना कहीं एक्सपोर्ट किया गया टू द यूनाइटेड किंगडम। ये जो जरदालू मैंगल्स, मैंगोज हैं ये बिहार की भागलपुर डिस्ट्रिक्ट के हैं और इनको ज्योग्राफिकल इंडिकेशन का सर्टिफिकेशन मिला था 2018 में। अपेडा बहुत लंबे समय से मेजर्स लेके आ रहा है मैंगो एक्सपर्ट्स को बढ़ाने के लिए नॉन ट्रेडिशनल रीजन से। अभी रिसेंटली एक हफ्ते लंबा इंडियन मैंगो प्रमोशन प्रोग्राम भी चलाया गया था बहरीन में। बहरीन में अल जजीरा नाम का एक बहुत बड़ा मल्टी स्टोर ग्रुप है। ये अल जजीरा ग्रुप ने अपने सुपर स्टोर्स में तीन चार इंडिया के जीआई सर्टिफाइड प्रोडक्ट्स को डिस्प्ले किया था, जैसे जीएस सर्टिफाइड खिरसपाती, लक्ष्मण भोग, ये दोनों वेस्ट बंगाल के हैं, और जरदालू बिहार के मैंगोस। ये तीनों मैंगोस की वैरायटी को बहरीन के अंदर अल जजीरा नाम के ग्रुप के स्टोर्स में डिस्प्ले किया गया था। लोग आ सकते हैं, इनको टेस्ट कर सकते हैं और अच्छा लगे तो इनको खा सकते हैं। अपेडा समय समय पे वर्चुअल मीटिंग कराता रहता है बायर और सेलर के बीच में। ये रिसेंटली अपेडा ने एक मैंगो फेस्टिवल ऑर्गेनाइज किया था बर्ली जर्मनी में। जापान के साथ भी कहीं ना कहीं कोलैबोरेशन कर रहे हैं इंडियन एम्बेसी के थ्रू, ताकि इंडियन एग्रीकल्चर प्रोडक्ट्स को बाहर बेचा जा सके। अपेडा की बात की जाए तो इसको गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने स्टैब्लिश किया था agriculture and process food export development authority act 1985 के through. Ministry of commerce and industry के अंदर काम करती है, हेडक्वार्टर्स के हैं नई दिल्ली में। काम क्या करती है आप यहाँ पे पढ़ सकते हो, पहले मैंने कई बार बताया है। जनरल स्टडीज पेपर थ्री में मार्केटिंग ऑफ एग्रीकल्चर प्रोड्यूस में न्यूज आपको काम आएगी। ज्यादा से ज्यादा लोगों के साथ इस वीडियो को शेयर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, ज्यादा से ज्यादा लोगों को इस चैनल के बारे में बताइए। अच्छा लगे तो ज्वाइन बटन दबा के हेल्प भी कर सकते हैं। इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लें, Telegram Group में आ जाएं, वहां पे आपको लेक्चर्स की नोटिफिकेशन, मेरे वेबसाइट के लिंक्स और इस टेली इस पर्टिकुलर लेक्चर की पीडीएफ भी मिल जाएगी।